कैसे हो? I think you will be happy at your home after watching and understanding my video lectures. अभी तक मैंने Exercise 8.1 class 10th mathematics की आपको समझाई है और वीडियो लेक्चर के माध्यम से पढ़ाने की कोशिश की है। अब आज के लेक्चर में हम करेंगे Exercise 8.2। तो Exercise 8.2 में एंटर करने से पहले हमने जो प्रीवियस लेक्चर में कुछ Trigonometric Ratios के बारे में समझा था, उनको आइए हम दोबारा रिकैप करते हैं, उनको दोहराते हैं। जैसे कि हमारे कुछ Trigonometric Ratios होते हैं, Trigonometric Ratios जैसे कि ये मैंने और रेक्टेंगल में दो साइड्स के मैक्सिमम 6 कॉम्बिनेशन बनते हैं, उन्हीं कॉम्बिनेशंस को मैं रेशो कहता हूँ। और जो ट्रिग्नोमेट्री में जिन रेशोज को हम समझते हैं उनको बोलते हैं हम Trigonometric Ratio। जैसे कि यहाँ पर बी, ये side B C divided by A C, sine equal to sine theta, यानी कि sine theta equal to perpendicular divided by hypotenuse, cos theta equal to base divided by hypotenuse, tan theta equal to perpendicular divided by base, cosec theta equal to 1 upon sin theta equal to hypotenuse divided by perpendicular, sec theta equal to 1 upon cos theta equal to hypotenuse divided by base, cot theta equal to 1 upon tan theta equal to base divided by perpendicular, tan theta, tan theta, tan theta जो Trigonometric Ratio है वो cos theta और sin theta का Trigonometric Ratio भी है। Tan theta equal to sin theta divided by cos theta, cot theta equal to cos theta divided by sin theta. Tan theta और cos theta किस तरह sin theta और cos theta होते हैं मैंने यहाँ पर आपको समझाया है। ऐसे ही cot theta equal to cos theta equal to sin theta क्यों है ये भी मैंने आपको राइट एंगल की हेल्प से आपको एक्सप्लेन किया है। अब हम Trigonometric Ratios of some specific angles, कुछ angles की वैल्यू को मालूम कर, मालूम करने के लिए कुछ angles की वैल्यू को हम मालूम करते हैं, उसके लिए हम कुछ Trigonometric Ratios की जानकारी करते हैं। सपोज हम Trigonometric Ratios of 45 degree, यानी कि हम देखना चाहेंगे कि साइन 45 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 0 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 30 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 45 डिग्री की value, sine 60 degree value, sine 90 degree value, और कॉस, टेन, सेक, कोसेक और कॉट, इन सब की हम इन स्पेसिफिक angles के लिए वैल्यू को फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम 45 डिग्री की वैल्यू की जानकारी करते हैं सब Trigonometric Ratios के लिए। सब मैंने यहाँ पर 45 डिग्री ही क्यों लिया है, क्योंकि 45 डिग्री सबसे पहले हमको समझने के लिए बहुत ही आसान तरीके से हम साइन 45 डिग्री के किसी भी Trigonometric Ratio की वैल्यू की हम पता कर सकते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पर एक राइट एंगल ट्रायंगल का इमेज लिया है। अब आप देखोगे कि इसमें क्या है, मुझे, मुझे Trigonometric Ratio किसके चाहिए, 45 डिग्री के लिए स्पेसिफिक। अब ये तो आप जानते हो कि राइट एंगल जो ट्रायंगल होता है उसमें एक एंगल होता है हमारा 90 डिग्री। तो बच्चों ये एंगल है हमारा 90 डिग्री। अब मुझको क्या चाहिए, Trigonometric Ratio of 45 degree. अभी, अभी यहाँ पर अगर रेशो नहीं है तो मैं यहाँ पर लिखूँगा साइन ए इक्वल टू क्या लिखता हूँ, opposite side and adjacent side, opposite side and hypotenuse. तो अपोजिट साइड क्या है यहाँ पर, B C divided by A C, यानी कि साइन ए की वैल्यू मेरी ये हो गई। और यहाँ पर अगर यहाँ पर क्या ए, क्योंकि मुझे मैं यहाँ पर ए लिख रहा हूँ और यहाँ पर अगर मैं मेरे मुझे वैल्यू क्या है, यहाँ पर एंगल की वैल्यू अगर मुझे पता है तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर, जैसे साइन 45 डिवाइडेड बाई बी सी बटे ए सी। अब यहाँ पर 45 डिग्री है मान के चलो, और मेरे पास बी सी और ए सी की मेजरमेंट है, तो बी सी और ए सी की मेजरमेंट की हेल्प से मैं साइन 45 डिग्री की वैल्यू निकाल सकता हूँ। अभी देखो बच्चों, अभी मेरा ये जो एंगल है यहाँ पर, इसका एक एंगल मैंने 45 डिग्री लेट कर लिया, तो ये कंफर्म है कि जब मेरा एक एंगल इसका 45 डिग्री है और दूसरा एंगल 90 डिग्री है तो एंगल सी कितना होगा। अभी एक प्रॉपर्टी होती है कि जो कोई भी ट्रायंगल उसके जो तीनों एंगल होते हैं उसके ऑल angles का सम क्या होता है, 180 डिग्री, यानी कि तीनों angles का सम 180 डिग्री होता है। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ angle A plus angle C plus angle B equal to 90, 180 equal to 180। अभी एंगल ए क्या है मेरा 45 और एंगल सी को मुझे फाइंड आउट करना है, तो एंगल बी यहाँ पर 90 डिग्री है और इसको लिखता हूँ 180 डिग्री, तो यहाँ पर मैं एंगल सी 180 डिग्री माइनस के 135 डिग्री, तो एंगल सी मेरा क्या होगा 45 डिग्री। तो इस तरह जब मेरा एक राइट एंगल ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए बी सी में एक एंगल 90 डिग्री है और दूसरा 45 है, तो ये कंफर्म होता है, ये, ये डेफिनेटली सच बात है। और मैं यहाँ पर प्रूफ भी कर चुका हूँ कि इसका जो दूसरा जो एंगल होगा वो भी क्या होगा, वो भी बच्चों क्या होगा, वो भी 45 डिग्री होगा, वो भी क्या होगा, वो भी मेरा 45 डिग्री होगा। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि इस ट्रायंगल, ये जो मेरा ट्रायंगल है, इसके दो एंगल क्या सम है? जब मेरे दो एंगल सम है तो इनके सामने की जो अपोजिट, इसके जो जस्ट अपोजिट साइड क्या होंगी वो भी इक्वल होंगी। मैं क्या है, if angle A equal to angle C equal to 45 degree, so B C equal to A B, क्योंकि एंगल ए के स-, ए के जस्ट अपोजिट कौन सी साइड है, अपोजिट साइड बी सी, और एंगल सी के अपोजिट साइड है ए बी। तो ये हम कह सकते हैं if two ang-, two angles of a triangle is equal then opposite side of those angles will be equal. तो इस, तो अगर इसके दोनों angles इक्वल है तो इसकी दोनों साइड्स अपोजिट साइड्स भी इक्वल होंगी। तो अपोजिट साइड कौन कौन सी इसके बच्चे, ये और ये, तो ये और ये मेरी साइड भी इक्वल होंगी। तो अभी मैं मा-, अभी मैं लेट कर सकता हूँ, लेट ये जो दो अपोजिट साइड इक्वल हैं तो मैं इनको कर सकता हूँ A B equal to A B, A B equal to क्या बच्चों, A B equal to B C, ये प्रूफ हो चुका है। और मैंने क्या कर दिया, let A B equal to B C equal to A, मैंने इस इन साइड्स की मेजरमेंट क्या ले लिया, ए ले लिया। तो ये ए हो गया, ये भी मेरा बच्चों क्या होगा, ए हो गया। अब मैं यहाँ पर by Pythagoras, by Pythagoras theorem मैं क्या लिख सकता हूँ, ए सी का square equal to A B square plus B C square. अब ए सी स्क्वायर, ए बी क्या है, ए, तो ए स्क्वायर प्लस के A square equal to two A square. इसलिए इस प्रकार A C equal to root two A, यानी कि ए रूट टू। तो बच्चों इसका हाइपोटेनस क्या हो गया, ए रूट टू। कहाँ से निकाला मैंने, बाई पाइथागोरस, बाई पाइथागोरस से इसका हाइपोटेनस क्या हो गया, ए रूट टू। अभी अगर मैं, अब मैं लिखता हूँ साइन, जो Trigonometric Ratio साइन, तो साइन अगर मैं ए वैल्यू लेता हूँ यहाँ, तो साइन ए इक्वल टू क्या होती है बच्चों, B C divided by A C. B C क्या है इसका, opposite sides of this angle, और ए सी हाइपोटेनस। तो opposite side of this angle क्या है इसकी, ए, और हाइपोटेनस क्या है इसका, ए रूट टू। और साइन ए क्या है इसमें, साइन ए क्या है, साइन ए की वैल्यू, ए की value 45 degree, A, A root two, A से ए क्रॉस हो गया तो क्या हो गया बच्चों, वन, वन बाई टू। तो इस तरह मेरा साइन 45 क्या आता है, वन बाई रूट टू। इस तरह साइन 45 की वैल्यू क्या होती है बच्चों, वन बाई रूट टू। ये आपको कंप्लीट मेमोराइज कर लेनी है और रट लेनी है। और अगर आपसे इसका कोई प्रूफ पूछता है तो इस तरह इसका सॉल्यूशन कर देना है। अभी मुझसे कोई पूछे कि कॉस 45 डिग्री की वैल्यू क्या है, तो कॉस ए, मैं ए लेकर चलूँगा, कॉस ए क्या होता है, यानी कि A adjacent side divided by hypotenuse side. तो एडजेसेंट साइड को क्या लिखता हूँ मैं यहाँ से, A B divided by A C. अब बच्चों ए बी क्या है बताइए मुझे, ए बी की है वैल्यू, ए लेट किया है हमने, और ए सी ए रूट टू, और ए को क्या लिखा है मैंने यहाँ पर कॉस 45, क्योंकि यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है जो एंगल है वो 45 है, और ए ए रूट टू, ए से ए क्रॉस हो गया तो क्या होगा बच्चों वन बाई रूट टू। तो कॉस 45 डिग्री की वैल्यू क्या है वन बाई रूट टू। अब, अब कोई मुझसे पूछता है कि टेन, तो टेन ए क्या होता है, opposite side divided by adjacent side. तो अपोजिट साइड क्या है इसमें B C divided by A B. अब बच्चों बी सी क्या है ए, और अभी, अभी बच्चों टेन ए क्या, टेन ए क्या है यहाँ पर 45, मतलब ए की वैल्यू क्या है 45, और बी सी की क्या ए और ए बी की ए, तो क्या होगा 1। इस प्रकार मेरी टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या आ गई 1। तो अभी मैं इसके माध्यम से किस किस की वैल्यू ले चुका हूँ, साइन 45 क्या है बच्चों one by root two, cos 45 क्या आई थी वन बाई रूट टू, और यहाँ पर टेन फोर्टी फाइव क्या आई थी मेरी टेन फोर्टी फाइव वन। अभी देखोगे तो साइन किसका अपोजिट है, साइन का अपोजिट क्या होता है कॉस ए बराबर क्या होता था वन बाई साइन ए। तो यहाँ पर मैं अगर कॉस लिख दूँ, कॉस 45 लिख दूंगा तो क्या हो जाएगा वन बाई साइन 45। तो अगर मैं कॉस 45 वन बाई साइन 5 की वैल्यू क्या वन बाई रूट टू, तो इस तरह मेरी ये क्या कॉसेक, इस तरह मेरी कॉसेक 45 की वैल्यू क्या आ जाएगी रूट टू। इस तरह ही मैं sec 45 equal to one upon cos five equal to root two और cot cot 45 equal to one upon tan 45 and cot 45 equal to 1। तो इस तरह मैं जो मेरे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हैं उन सब की डिग्री 45 के लिए स्पेसिफिक जो वैल्यू है वो मैं फाइंड आउट कर चुका हूँ। अब बच्चों हमें निकालनी है trigonometric ratios of 30 degree and 60 degree and 60 degree. 30 degree और 60 डिग्री की क्या निकालनी है हमें, वैल्यू निकालनी है। अभी आपने देखा होगा हम कक्षा नाइन्थ में इक्विलेटरल ट्रायंगल के बारे में पढ़ चुके हैं और इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी तीनों साइड क्या होती है, तीनों साइड जिसकी इक्वल होती है। तो मैंने एक Triangle A B C let किया है और कंस्ट्रक्ट किया है, कंस्ट्रक्ट किया है मैंने एक triangle A B C equilateral triangle. Equilateral triangle means जिसकी तीनों साइड्स बराबर है। In triangle A B C, in triangle A B C में A B equal to B C equal to C D, A B equal to B C equal to A C, ये इसकी पोजीशन है। और इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल में अगर तीनों साइड क्या है इक्वल है तो तीनों angles भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। इसलिए एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी इक्वल टू क्या होगा बच्चों, 63। तो तीनों angles भी क्या हो गए, 63 हो, 63 हो गए। ये किसकी प्रॉपर्टी है, इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज है ये। अब हम थोड़ा सा, हमने पहले इक्विलेटरल ट्रायंगल लिया और थोड़ा सा कंस्ट्रक्ट कर लिया। क्या कंस्ट्रक्ट किया है देखो, construct a line A D, a line A D which is perpendicular, which is, which is construct a line AD which is start from vertex, vertex A to vertex A, which is start from vertex A and, and क्या करती है and बच्चों, and construct a line AD which is start from vertex A and join to, joined to point D, join to point D. Line, line AD, line AD divided, line AD divided angle A to two equal part, two equal angles, यानी कि जो एंगल ए है लाइन AD उसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे यहाँ पर बच्चों, इसको लिख देंगे एंगल 1 और इसको लिख देंगे angle 2। Line AD divides angle A to two equal parts, angle 1 and angle 2। Okay, now In triangle A B D and triangle A D C, इसमें क्या angle B equal to angle C, ये क्या है, क्यों? क्योंकि बाई इक्विलेटरल ट्रायंगल प्रॉपर्टी, और angle 1 equal to angle 2, क्योंकि A D divides angle A into two equal parts <coughs> and side AD equal to AD common side, क्योंकि ये क्या है, common side in both triangles. So triangle ABD congruent triangle ACD by AAS congruence rule. यानी कि आपको मैं रिकैप कराना चाहूँगा, क्लास नाइन्थ में आपने कॉन्ग्रेंस प्रूव करने के लिए ट्रायंगल्स को कुछ रूल्स पढ़े थे, उनमें से एक रूल है एंगल एंगल साइड। जब दो ट्रायंगल्स में कॉरस्पॉन्डिंग angles angles और साइड्स इक्वल होती हैं तो उसको बोलते हैं हम angle angle side congruence rule. तो इसलिए B D equal to D C by C P C T, by C P C T भी एक कांग्रेस के चैप्टर में एक रूल्स है बाई सी पी सी टी, उसके द्वारा क्या हो जाएगा B D equal to D C. तो बच्चों यहाँ पर हमारा यहाँ, यहाँ पर अगर मैं लेता हूँ ये एक एंगल तो मेरा ये हो गया, ये मेरा एंगल आ गया ए डी बी। अब इसके क्या है, ये वाला एंगल 60 है और ये क्या है 30 डिग्री है, ये 60 डिग्री और 30 डिग्री। अब मैंने ए बी को क्या लिया है, ए बी को, ए बी क्या है, ये जो मेरी ये साइड है, ये इन साइड को क्या लिया मैंने, इक्वल लिया है, तो मैं मान लेता हूँ इसको टू ए, और ये भी क्या हो गई टू ए, और बच्चों ये भी मेरी क्या हो गई टू ए। और अब यहाँ पर देखोगे आप तो ये, ये कितनी है, इसका हाफ है, यहाँ प्रूफ हो चुका है B D equal to D C, तो इसका मतलब ये क्या हाफ है और ये क्या होगी ए। अब मेरे पास ये ए टू ए, ये दो इसकी साइड की डायमेंशंस है, मेरे पास ये आ गया है फाइनली इसका ए बी सी, इसमें क्या है बच्चों 90 डिग्री और ये मेरा 60 डिग्री और ये क्या है मेरा 30 डिग्री। ये इसकी लंबाई इसकी, इसको क्या है टू ए, इसकी लेंथ क्या है टू ए और इसका क्या है ए। अब मैं by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem मैं बी सी क्यू को फाइंड आउट कर सकता हूँ। तो A C square equal to A B square plus के बी सी स्क्वायर। ए सी क्या है मेरा टू ए का स्क्वायर और A B A square plus के बी सी स्क्वायर। अब इसको देखूंगा तो क्या आता है मेरा four A square equal to A square plus के बी सी स्क्वायर। ये आ गया three A square equal to B C square और B C three A square का क्या आ गया रूट, और इसको लिख दूंगा मैं ए रूट थ्री। तो इस प्रकार मेरा क्या आ गया बच्चों B C A root three हो गया बी सी। अब मैं इसको बेच लेता हूँ पहले किसको, ए को। तो मैं लिखता हूँ यहाँ साइन ए, तो साइन ए इक्वल टू क्या होगा, opposite, opposite side, opposite side B C divided by hypotenuse. अब साइन ए क्या है बच्चों यहाँ पर साइन ए, साइन 60 डिग्री और बी सी क्या है, बी सी मेरा ए रूट थ्री और टू ए हो गया इसका हाइपोटेनस। तो इससे एक क्रॉस हो गया तो साइन 60 का वैल्यू क्या आ गई मेरे three under root three by two. इस तरह ही मैं कॉस ए की ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जानता हूँ, adjacent side divided by hypotenuse side. तो इसकी एडजेसेंट साइड क्या है A B divided by A C और ए बी है मेरी ए और हाइपोटेनस इसका टू ए। हाइप यहाँ लिखता हूँ मैं इसको कॉस ए क्या है बच्चों इसका 60 और ए बी क्या है इसका ए और ये टू ए, ए से ए क्रॉस हो गया तो क्या आ गया वन बाई टू। तो इस प्रकार मेरी साइन 60 की वैल्यू आ गई रूट थ्री बाई टू और कॉस 60 की वैल्यू आ गई वन बाई टू। अब मैं निकालता हूँ टेन ए, टेन ए बराबर क्या होता है इक्वल टू मेरा opposite side divided by adjacent side. तो अपोजिट साइड क्या है इसमें बी सी, इसके अकॉर्डिंग क्या है 60 के अकॉर्डिंग देख रहे हैं B C A root B C और एडजेसेंट साइड है हमारी ए बी और बी सी क्या है हमारी ए रूट थ्री और ये है ए, ए से एक क्रॉस हो गया तो ये होगी मेरी रूट थ्री। इस तरह मैंने इस तरह मैंने sine sixty equal to root three by two, cos sixty equal to one by two और tan sixty equal to one by root equal to root three, इनकी वैल्यू फाइंड आउट कर ली। अब इनकी हेल्प से मैं cosec, cosec sixty just opposite to sine sixty क्या हो जाएगी टू बाई रूट थ्री, और सेक सिक्सटी हो जाएगी इक्वल टू टू और टेन सिक्सटी हो जाएगा वन रूट थ्री। तो इनकी हेल्प से मैं जो बाकी थ्री ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं उनकी वैल्यू भी निकाल सकता हूँ। अब मैं बच्चों इस वैल्यू को बेस लेते हुए, इस वैल्यू को आधार मानते हुए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन 30 डिग्री की वैल्यू निकालूंगा। तो अगर मैं इसको बेस लेता हूँ तो यहाँ लिख देता हूँ साइन सी, तो साइन सी के लिए इसके जस्ट इसके अपोजिट साइड कौन सा है, ए बी, और इसका हाइपोटेनियस क्या है, ए सी। अब यहाँ साइन सी क्या लिया है मैंने बच्चों, साइन सी लिया है मैंने यहाँ पर 30, और ए बी है मेरा ए और ए सी है मेरा टू ए, तो ये आ गया मेरा वन बाई टू। तो साइन थर्टी की वैल्यू आ गई वन बाई टू, और साइन थर्टी की वैल्यू से ही मैं निकाल दूंगा कोसेक थर्टी डिग्री की वैल्यू टू, क्योंकि कोसेक, कोसेक होता है साइन का जस्ट अपोजिट। अभी हम लेते हैं यहाँ पर क्या, कॉस सी, कॉस सी का क्या हो जाएगा, ये इसके अपोजिट साइड ये, तो इसका क्या लेते हैं, एडजेसेंट साइड क्या होती है इसकी adjacent side, adjacent side B C divided by hypotenuse. तो बी सी की वैल्यू क्या है, ए रूट थ्री और ये टू ए, ए से ए क्रॉस होगा, ये आ गया मेरा रूट थ्री बाई टू। तो इस तरह मेरी, और इसको क्या लिख दूंगा बच्चों मैं, थर्टी, इस तरह मेरी कॉस सिक्स, कॉस थर्टी की वैल्यू आ गई रूट थ्री बाई टू, और इसकी हेल्प से मैं निकाल दूंगा sec thirty just opposite to this two divided by root three. अब बच्चों हम निकालते हैं टेन का, तो टेन सी क्या हो जाएगा, टेन सी, टेन सी क्या हो जाएगा बच्चों इसका, टेन सी क्या होगा इसका, just opposite, just opposite A B और एडजेसेंट बी सी। तो टेन सी को क्या लिखूँगा मैं, टेन थर्टी, क्योंकि मेरा सी क्या है थर्टी डिग्री और ए बी ए, और ये क्या है बच्चों मेरा ए रूट थ्री, ए से ए क्रॉस हो गया तो क्या आ गया मेरा one divided by root three. अब कॉट थर्टी का क्या होता है, just opposite to this, cot thirty का आ गया मेरा इसके अपोजिट रूट थ्री। तो इस तरह मैं जो मेरे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हैं उन सब की वैल्यू थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री के लिए यहाँ पर निकाल चुका हूँ। अब बढ़ते हैं हम थोड़ा सा आगे, किसकी तरफ बढ़ेंगे बच्चों, trigonometric ratios of zero degree. क्या जीरो डिग्री, तो जीरो डिग्री की तरफ देखते हैं।
तो पहले मैंने मैंने एक right angle right angle triangle बनाया है। अब मैं क्या जीरो की तरफ बढ़, यहाँ पर क्या इसका कुछ वैल्यू मान के चलो, यहाँ पर 45, फिर यहाँ पर कम हो गई, उससे कम, उससे कम, उससे कम, और धीरे धीरे ये जीरो हो गई। जब मेरी एंगल ए की वैल्यू जीरो हो जाती है, यहाँ पर क्या हो जाती है, एंगल ए की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो जीरो किस कंडीशन में होगी, या कि मेरे हाइपोटेनस क्या, हाइपोटेनस क्या हो जाता है, hypotenuse equal to adjacent, adjacent, और ये जो अपोजिट साइड है, अपोजिट साइड क्या हो जाती है, जीरो। अपोजिट साइड क्या हो गई, opposite side equal to zero, यानी कि A hypotenuse A B equal to A B equal to A C and B C equal to zero. ये किसमें, फोर जीरो डिग्री के केस में। अब मैं यहाँ पर लेता हूँ साइन फंक्शन, तो साइन फंक्शन लिया मैंने, तो साइन ए, साइन ए को क्या लिखूंगा बच्चों मैं यहाँ पर, B C divided by A C. अब बताओ बी सी की वैल्यू कितनी है, जीरो। अब यहाँ पर लिखूँ मैं साइन जीरो, तो इस केस में ये जीरो का केस है, इसमें बी सी की वैल्यू कितनी है, जीरो, और ए सी क्या है, कोई भी वैल्यू हो, तो साइन जीरो क्या हो जाएगा मेरा, जीरो। इस तरह मेरी साइन जीरो की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। अब मैं यहाँ पर लेता हूँ बच्चों कॉस जीरो, तो कॉस जीरो क्या होता है, adjacent side divided by hypotenuse side. अब इस यहाँ पर देखोगे तो एडजेसेंट क्या है यहाँ पर, ए बी, और हाइपोटेनस भी क्या है, ए सी, और ए बी ए सी क्या है, इक्वल, तो क्या हो गया, A B A C equal हो गई, तो यहाँ पर क्या आ गया मेरा वन। इस तरह कोस जीरो की वैल्यू, साइन जीरो की वैल्यू जीरो और कोस जीरो की वैल्यू इक्वल टू वन। अब मैं आता हूँ बच्चों टेन जीरो की वैल्यू पर। टेन जीरो के लिए क्या लिखते हैं हम, opposite side divided by adjacent side, तो opposite side B C divided by A B. अब बताओ बी सी क्या है इसमें, बी सी तो मेरा जीरो है और ए बी ए बी है, तो क्या होगा जीरो, तो टेन जीरो की वैल्यू होती है मेरी जीरो। अब मैं अगर मुझे और फंक्शंस की वैल्यू निकालनी है तो कोसेक जीरो, कोसेक जीरो के क्या लिखता हूँ मैं, वन बटे साइन जीरो। अब मेरी साइन जीरो की क्या, वन बटे जीरो, तो ये क्या हो गया मेरा कोसेक जीरो का हो गया अनडिफाइन। क्या हो गया cosec zero equal to undefined, ये हो गया अनडिफाइन। और अगर मैं सेक जीरो की लिखता हूँ तो sec zero equal to one बटे कॉस जीरो, तो one by one equal to one. इस तरह मेरी सेक जीरो की वैल्यू आ जाएगी वन बाई वन। और अब मैं आता हूँ किस पर, कॉट जीरो, तो कॉट जीरो की वैल्यू आ गई one by tan zero, one by zero, ये भी क्या हो जाएगी मेरी अनडिफाइन, अनडिफाइन, कॉट जीरो की हो जाएगी मेरी अनडिफाइन। इस तरह ही मैं Trigonometric Ratios ऑफ 90 डिग्री का पता लगाऊंगा। अब देखो बच्चों, मेरा ये मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल लिया। अब मुझे एंगल ए को क्या करना है, एंगल ए को 90 डिग्री बनाना है। क्या बनाना है, 90 डिग्री बनाना है। तो यहाँ पर बनाया तो एंगल ए यहाँ 45 था तो इंक्रीज हो गया। अब मैंने यहाँ लाया तो इंक्रीज हो गया, लेकिन अभी 90 डिग्री से कम है, और यहाँ लाया तो इंक्रीज तो हुआ यहाँ इसके रेस्पेक्ट में, लेकिन अभी 90 डिग्री से कम है। जैसे ही ये यहाँ पर पहुँचेगा तो एंगल ए क्या हो जाएगा, 90 degree, angle A equal to हो जाएगा एंगल बी। तो एंगल ए क्या होगा यहाँ पर, एंगल बी इक्वल टू क्या होगा, 90 डिग्री। बट जो इसकी क्या है, but A C equal to क्या होगा, ए सी इक्वल टू हो गया A B, but A C equal to A B and A B equal to क्या हो गया बच्चों, जीरो। ए बी हो गया जीरो, यानी कि हाइपोटेनस क्या हो गया, इसका एडजेसेंट साइड क्या होगी, जीरो। अब मैं यहाँ पर लेता हूँ साइन का, क्या लेता हूँ, साइन का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो साइन ए इक्वल टू क्या होता है बच्चों, opposite side divided by hypotenuse. Opposite side क्या है इसमें, B C divided by A C. अब बच्चों देखो इसमें क्या, इस, इस केस में क्या है, बी सी और ए सी क्या है, बी सी और ए सी इक्वल है। अब यहाँ ए की जगह क्या लिखूँ मैं, साइन 90 डिग्री, तो बी सी इक्वल टू किसके है, ए सी के, तो क्या होगा मेरा 1। इसलिए मेरी क्या होगी, साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाती है, 1। इसलिए मेरी साइन 90 डिग्री इक्वल टू हो जाती है 1। अब मैं लेता हूँ यहाँ पर साइन कॉस, कॉस का फंक्शन, कॉस ट्रिग्नोमेट्रिक, कॉस ए, तो कॉस ए को लिखोगे तो क्या लिखो, adjacent side divided by hypotenuse. अब कॉस ए क्या है मेरा, ए डिग्री क्या 90 डिग्री, और यहाँ पर देखोगे क्या ए बी, ए बी क्या हो चुकी है बच्चों, जीरो, क्या होगी जीरो, और ए सी है ए सी ही, तो यहाँ पर क्या आ गया जीरो, तो कॉस 90 डिग्री इक्वल टू होता है मेरा जीरो। अब मैं लेकर चलता हूँ tan A, tan A equal to क्या होगा, opposite side divided by adjacent side, तो B C divided by A B. अब यहाँ पर आता टेन नाइन्टी, बी सी क्या है बच्चों, बी सी बी सी है, और ए बी क्या हो चुकी है मेरी जीरो, और जब ये किसी भी नंबर किसी भी संख्या के नीचे जीरो आ जाता है तो फंक्शन क्या हो जाता है, अनडिफाइन, अनडिफाइन हो जाता है। इस तरह मैं यहाँ पर साइन 90, अब यहाँ से निकालूँ मैं अगर कोसेक 90 डिग्री, तो कोसेक 90 क्या हो जाएगा, 1 divided by sine 90, 1 by 1 equal to क्या हो जाएगा 1, इसलिए कोसेक 90 डिग्री की वैल्यू हो जाएगी 1। अब मैं निकालना चाहूँ आपको सेक 90 डिग्री, ये हो जाएगी मेरी 1 by cos 90 degree, 1 by 0, ये हो गया मेरा अनडिफाइन। अब मैं लिखता हूँ यहाँ पर cot 90 degree divided 1 divided by tan 90 degree 1, ये क्या हो गया मेरा अनडिफाइन, और ये क्या हो जाएगा 0, क्या आ जाएगी 0। इस तरह मेरी कॉट 90 डिग्री की वैल्यू आ जाएगी 0। ओके, इस तरह मैं trigonometric ratios sine, cos, tan, sec, cosec, cot, इन सब की वैल्यू 0, 30, 45, 60 एंड 90 डिग्रीज के लिए निकाल चुका हूँ, जिन्हें हम डायरेक्ट क्वेश्चन में यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आता है मेरा Trigonometric Ratio Table. आप जितने भी मैंने Trigonometric Ratios को निकाला है उन सबको एक टेबल में, टेबल की फॉर्म में सजाकर यहाँ पर लिख दिया गया है। अब देखो जैसे साइन, यहाँ से आप इसको किस तरह मेमोराइज करोगे, जैसे आपको इसको रटना है, क्योंकि आप इसको जब लोग रटोगे नहीं, जब लोग आप क्वेश्चंस में आप अच्छी तरह इनको यूज नहीं कर सकते। जैसे आपसे कोई पूछता है कोस 0 की वैल्यू क्या है, तो कोस यहाँ है और 0 क्या है, डिग्री ये है, कोस 0 डिग्री की वैल्यू 1। अगर आपसे कोई पूछता है कि कोस 30 डिग्री की वैल्यू बताओ, पहले देखो कोस कहाँ पर है, कोस ये इस, इस, इस रो में, इस रो में है कोस, वो 30 डिग्री ये है, तो cos, cos 30 degree means हो गया रूट थ्री बाई टू। अगर आपसे कोई पूछता है आप बताओ मुझे सेक 60 डिग्री, तो पहले सेक देखिएगा कौन सी, कौन सी रो में है, सेक यहाँ पर है, फिर देखो 60 कौन से कॉलम में है, यहाँ पर है, तो सेक 60 डिग्री की वैल्यू आ गई मेरी 2। इस तरह अब हम इस टेबल को देख सकते हैं और याद कर सकते हैं। अब अगर, अगर आप किसी तरह इस टेबल को भूल जाते हैं तो उसके लिए जो मैंने प्रूफ बताए हैं उनसे भी सॉल्व करके इनको याद कर सकते, जान, जान सकते हैं। और अगर, और मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप शायद उसको समझकर या उस ट्रिक को रट कर आप इनको Trigonometric Ratios के जो स्पेसिफिक वैल्यूज हैं उनको आप नहीं भूलोगे। देखो बच्चों, हम इसको इस तरह करते हैं, मैं ये साइन है, क्या है साइन, साइन जो मेरा Trigonometric Ratio है उसकी स्पेसिफिक जो एंगल थे उन सब के लिए वैल्यूज को किस तरह मुझे याद रखना है। तो यहाँ पर मैंने साइन लिखा और यहाँ पर लिख दिया 0 डिग्री के लिए याद रखना आपको, फिर रखना है 30 डिग्री के लिए याद, फिर रखना है 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। तो बच्चों आपको मुझे पक्का मालूम है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि नंबर्स के बारे में काफ़ी पता है और आप नंबर्स जानते हो, काउंटिंग नंबर्स को तो आप जानते ही हो। तो स्टार्ट होते हैं 0 से, 0 के बाद 1, टू थ्री फोर, यानी कि जीरो के सामने लिखा है मैंने जीरो, थर्टी डिग्री के सामने लिखा है वन और फोर्टी फाइव के सामने टू, सिक्सटी के लिए थ्री और नाइन्टी के लिए फोर। ठीक है बच्चों, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है आपको? ठीक है। अब मैं अगले स्टेप में जीरो को फोर, सबको इनको फोर से क्या कर देता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ। वन को भी फोर से, टू को भी फोर से और थ्री को भी फोर से और फोर को भी फोर से। यानी कि मुझे इनको याद करने के लिए जीरो वन टू थ्री लिखना है और सबको फोर से डिवाइड कर देना है। उसके बाद मुझे कर देना है इनका रूट, क्या कर देना है, इनका under root, under root, under root, under root. अब बच्चों बताओ इसका अंडर रूट क्या होगा, जीरो। इसका अंडर रूट क्या होगा, वन बाई टू। इसका क्या होगा, टू से टू कट जाएगा, वन का one, one by root two. और इसका क्या होगा, रूट थ्री बाई टू। और इसका क्या आएगा, वन। इस तरह मैं इनकी वैल्यू को अच्छी तरह से याद कर सकता हूँ। अब मेरे पास साइन की वैल्यू आ गई, इस तरह ही मैं कॉस की वैल्यू की जानकारी कर सकता हूँ। क्या, कॉस, तो कॉस के लिए क्या करता हूँ मैं, कॉस के लिए जस्ट इसका अपोजिट लेंगे। क्या लेंगे हम, फोर लिख लेंगे। क्या, फोर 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 और फोर। अब मुझे क्या करना है, इनको फोर को क्या करना है बच्चों, फोर को, फोर के ऊपर क्या लिख देना मुझे, फोर थ्री टू वन और जीरो। यानी कि मेरा आ गया four by four, three by four, two by four, one by four और जीरो बाई फोर। मुझे कर देना है इनको रूट, इनका रूट, रूट और रूट। तो इसका क्या आएगा, वन। तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या आती है, वन। और इसका रूट निकालने पर क्या आएगा मेरा, रूट थ्री बाई टू, इसका आएगा वन बाई रूट टू, इसका वन बाई टू और ये हो जाएगा जीरो। तो इस तरह मैं साइन और कॉस की वैल्यू निकाल सकता हूँ। मुझे क्या करना है, पहले वन टू थ्री लिखनी है, फिर इसको डिवाइड कर देना है फोर से, उनका जो आंसर आएगा वो इनकी वैल्यूज हो जाएगी। अब कॉस जीरो में मुझे क्या करना है, पहले वन टू थ्री जस्ट रिवर्स लिखना, जीरो वन टू थ्री और उनको फोर से डिवाइड कर देना है, डिवाइड के बाद रूट करना है तो वैल्यू आ जाएंगी मेरी ये। अब जब मुझे साइन और कॉस के ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पता लग गया तो उनकी हेल्प से मैं बाकी सारे निकाल सकता हूँ। जैसे कि मुझे ये पता है तो मुझे निकालना है टेन का, तो टेन का निकालने के लिए करता हूँ मैं, टेन क्या होता है, साइन और कॉस का रेशो होता है। और जब मुझे साइन का पता है तो कोसेक का निकल जाएगा और सेक का कॉस का पता है तो मुझे सेक का निकल जाएगा। तो ये मेमोराइज ट्रिक जब मैं भी अपनी टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ता था तो मैं इसी मेमोराइज ट्रिक को यूज करता था। आप भी इस ट्रिक को यूज करके आप कर सकते हैं। आप कभी भी Trigonometric Ratios की जो रेशोज के लिए जो angles की वैल्यू है उनको आप कभी भी नहीं भूलोगे। अब बच्चों मुझे लगता है कि आपके Trigonometric Ratios की सारी जितनी भी वैल्यूज हैं वो आपको पता लग गई होंगी। तो अब हम चलते हैं बच्चों किसकी तरफ, एक्सरसाइज की तरफ। तो Exercise 8.2 हम क्या करेंगे, Exercise 8.2। तो चलो 8.2 करते हैं। तो साइन 60 की वैल्यू कितनी होती है, अभी मैंने आपको बताया था साइन 60 की वैल्यू कितनी होती है। आप यहाँ पर देख सकते हो साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। तो इस टेबल से आप उठाया और साइन 60 की जगह लिख दिया आपने इसकी वैल्यू। अब ऐसी कॉस 30 डिग्री, अभी मैं सोच रहा हूँ कि आप शायद वैल्यूज ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के एंगल की वैल्यू अच्छी तरह मेमोराइज नहीं हुई है, तो हम बार देखेंगे एक दो बार और आपको भी याद होगी और हमें भी याद हो सकती हैं। कॉस 30, अभी कॉस 30 क्या है बच्चों, कॉस 30 की क्या है रूट थ्री बाई टू, क्योंकि मुझे यहाँ से पता लग रही है। अब कॉस 30 की लिख दिया मैंने रूट थ्री बाई टू। अब बच्चों साइन 30 की क्या होती है बताइए, मुझे लग रहा है कि वन बाई टू है, चलो चेक कर लेते हैं। तो साइन 30 का क्या वन बाई टू और कॉस का क्या है रूट थ्री बाई टू। तो इसका साइन 30 का क्या वन बाई टू और कॉस 60 का भी चलो देखते हैं। कॉस 60 का आ गया मेरा वन बाई टू, कॉस 60 का भी क्या है वन बाई टू। अब ये सिंपल क्या हो गया, फ्रैक्शन वाले क्या हो गए, एडिशन हो गए। तो रूट थ्री, रूट थ्री की मल्टीप्लाई क्या होगी थ्री बाई फोर, और ये क्या आ गया मेरा वन बाई फोर। आगे सॉल्व किया तो four three plus one equal to four by four, ये आ गया मेरा 1। तो इस, इसको जो क्वेश्चन नंबर 1 है उसके फर्स्ट पार्ट का इस तरह हो गया कंप्लीट सॉल्यूशन। अब हम इसके चलते हैं किस पर, सेकंड पार्ट पर। तो बच्चों 2, अभी बताओ टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, तो टेन फाइव फोर्टी फाइव की वैल्यू 1 जैसा कि मुझे याद आ गई, और कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू, हम टेबल से देख भी सकते हैं। और साइन सिक्सटी, सिक्सटी की क्या होती है रूट थ्री बाई टू, मुझे इसलिए याद आ गई क्योंकि मैंने अभी देखा था, एक बार देख लेते हैं टेबल्स में। चलो तो ये क्या है बच्चों 2, 1 का स्क्वायर क्या होता है 1, और अंडर रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर हो गया मेरा थ्री बाई फोर, और यहाँ पर क्या हो गया इसका थ्री बाई फोर, ये प्लस का ये माइनस का, यहाँ पर क्या बचा बच्चों two cross one equal to two. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया मेरा 2।
अब हम इसको करते हैं, किसको, कॉस 45 को। तो जैसे कि कॉस 45 की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू। अब मुझे सेक थर्टी की पता करनी है, तो सेक थर्टी किसका होता है, जैसे कि ये क्या मुझे अगर कॉस थर्टी का पता है तो सेक थर्टी का भी आ जाएगा वन बाई सेक थर्टी, और सेक थर्टी इक्वल टू क्या होगा, वन बाई कॉस थर्टी। अभी मुझे ल-, पता लगी थी कॉस थर्टी की क्या थी, रूट थ्री बाई टू, तो इस तरह कॉस थर्टी क्या आ जाएगी टू रूट थ्री, तो मैंने वहीं से लिख दिया यहाँ से टू बाई रूट थ्री। अब मुझे चाहिए कोसेक थर्टी, तो साइन थर्टी की क्या है, वन बाई टू, आप यहाँ देख सकते हैं, चलो देखते हैं साइन थर्टी का क्या था, वन बाई टू, तो इसका अपोजिट क्या हो गया, इसके अपोजिट आ गया कोसेक थर्टी का, तो मेरा हो गया sine thirty equal to one by two, तो मेरा हो गया cosec thirty equal to two, तो क्या हो गया two, one by root two, two by root three, और ये हो गया मेरा टू। तो अब इसको सॉल्व कर लेंगे हम, one by root two root three, two plus के टू रूट थ्री, तो मेरा आ जाएगा रूट थ्री टू प्लस के टू रूट थ्री। तो मैं और सॉल्व करूँगा तो इसको आ जाएगा मैं root three two root two one plus के रूट थ्री। ये हम चेक कर लेते हैं कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, कॉस फोर्टी फाइव की होती है मेरी one by root two, sec thirty की हो गई root two by root three, sec thirty की किसके हो गई, कॉस थर्टी के अपोजिट, कॉस थर्टी की क्या होती है रूट थ्री बाई टू, इसकी होगी टू रूट थ्री। अब कोसेक थर्टी की क्या होती है, साइन थर्टी की होती है वन बाई टू, तो उसकी क्या होगी टू। अब इनको सॉल्व करा तो मेरा ये आ गया क्वेश्चन का आंसर। अब बढ़ते हैं हम इसकी तरफ। साइन थर्टी की वैल्यू क्या है बच्चों, साइन थर्टी की है वन बाई टू। अब तो मेरे याद हो, अब तो आपके भी याद हो गई होगी जैसे मेरे याद हो गई है वैल्यूज। साइन थर्टी की one by two, tan forty five की वन, और कोसेक सिक्सटी की यानी कि साइन सिक्सटी की कितनी होती है बताइए, साइन सिक्सटी की होती है रूट थ्री बाई टू, तो कोसेक थर्टी की क्या हो जाएगी two by root three. Sec thirty की क्या होती है, कॉस थर्टी के जस्ट अपोजिट, कॉस थर्टी की होती है रूट थ्री बाई टू, तो सेक की क्या होगी टू बाई रूट थ्री। यहाँ पर कॉस सिक्सटी की वन बाई टू और कॉट की वन।
अब इसको इस तरह सॉल्व करेंगे हम। इसका क्या आ गया बच्चों, three by two minus two by root three, और इसका हो गया मेरा two by root three plus three by two. अब यहाँ पर चलते हैं हम, इसमें आ गया हमारा L C M two root three और टू यहाँ पर आ जाएगा थ्री रूट थ्री माइनस के रूट थ्री फोर, और यहाँ पर भी लिख दूंगा मैं two root three, two root three आ जाएगा मेरा two root two, two comma two plus three root three, इससे ये क्रॉस हो गया तो मेरा ये बचा थ्री रूट थ्री माइनस के फोर और फोर प्लस थ्री रूट थ्री, तो मेरा आ गया ये आंसर। इसको भी सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे अभी हम, थ्री रूट थ्री माइनस के फोर, इसके, इसका कर देंगे अपोजिट साइन करके मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, तो four plus three root three, four minus three root three, इसकी आप मल्टीप्लाई करो और इसको इसको भी इसका ये क्या, ये ए प्लस बी और ए माइनस बी का क्या बन जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा A plus B A minus B equal to A square minus के बी स्क्वायर। तो ये क्या आएगा सिक्सटी, इसको भी मैं सॉल्व करके आप सॉल्व करके आगे इसका आंसर ढूंढ सकते हैं। इस तरह ही मेरा question number five, question number five को चलो हम कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन ये कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी का क्या वैल्यू होती है बच्चों बताओ। कॉस सिक्सटी की होती है मेरी वन बाई टू, ओके, इसका स्क्वायर कर दिया। अब सेक थर्टी, सेक थर्टी किसके अपोजिट होता है, कॉस थर्टी के। कॉस थर्टी की क्या होती है, रूट थ्री बाई टू, तो सेक थर्टी की होगी two divided by root three का स्क्वायर, और टेन फोर्टी फाइव होगा मेरा वन का स्क्वायर। साइन थर्टी का होता है मेरा वन बाई टू का स्क्वायर प्लस कॉस थर्टी का होता है मेरा रूट थ्री बाई टू की स्क्वायर। अब इसको सोल्व करते हैं हम, five one by four plus के four four by three minus one, ये आ गया मेरा one by four three by four. ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं हम, सिर्फ कैलकुलेशन कर रहे हैं। Five by four plus sixteen by three minus one, और ये हो गया मेरा फोर बाई फोर, ये क्रॉस हो गया तो आ गया मेरा यहाँ पर five by four plus sixteen by three minus one. यहाँ पर देखोगे एलसीएम क्या आ जाएगा बच्चों, ट्वेल्व फिफ्टीन थ्री फोर जा ट्वेल्व, सिक्सटी फोर माइनस वन, और ये हो गया मेरा सिक्सटी फोर प्लस के फोर्टीन बाई ट्वेल्व, और ये आ गया मेरा, ये आ गया मेरा एट्टी एट, ये आ गया सेवेंटी एट बाई ट्वेल्व, और ये आ गया मेरा इसका आंसर। अब हम करेंगे बच्चों Question 2। Question 2 क्या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन दिए हैं, मुझे बताना है कि किसके लिए सही है, किसके लिए इसका आंसर सही है। तो मैं देखता हूँ, पहले इसका आंसर निकालता हूँ, इसका आंसर क्या हो सकता है। तो two tan thirty degree divided by one plus के टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री। अब टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है बच्चों, वन बाई रूट थ्री, और ये आ गया मेरा वन, और इसका क्या हो गया मेरा वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर। तो इसको लिख सकता हूँ मैं two by root three one plus one by three, ये हो गया मेरा टू बाई रूट थ्री, और ये हो गया मेरा फोर बाई थ्री। अब यहाँ पर करेंगे हम इसको two into three by four into root three, two two जा फोर, और इसको क्या होगा रूट थ्री, तो रूट थ्री बाई टू। इसका आंसर आ गया मेरा बच्चों रूट थ्री बाई टू। अब इसमें देखना है हमको कौन से ऑप्शन में जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दिए हैं डिफरेंट डिफरेंट angles के लिए किसकी value root three by two होती है। तो मैं, मुझे पता है, मैंने रट लिया है, मैंने समझ लिया है साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, इसलिए ऑप्शन वन क्या है करेक्ट आंसर, क्या है करेक्ट आंसर। इस तरह ही मैं इस क्वेश्चन को करूँगा सेकंड को। तो सेकंड में भी बच्चों क्या है, यहीं कर देते हैं, लिख लेते हैं पहले one tan square forty five degree one plus tan square forty five degree. मुझे लग रहा है कि बच्चों ने आंसर ढूंढ लिया होगा। तो वन फोर्टी फाइव का क्या होता है, वन का स्क्वायर वन प्लस वन का square one minus one one plus one zero by two equal to zero. यहाँ पर क्या है जीरो, तो इस तरह मेरा आंसर हो गया इसका डी। अब हम देखना है कि साइन टू ए और two sine A is true when A. तो मैं लेता हूँ, देखो बच्चों एल एच एस ले लेता हूँ पहले मैं, किसके लिए ट्रू, एल एच एस क्या है मेरा साइन टू ए। अभी मैं देखता हूँ four A equal to zero के लिए, तो इसमें पुट कर देता हूँ मैं साइन टू ए, तो बच्चों साइन टू ज़ीरो, ये हो गया मेरा साइन ज़ीरो। साइन ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है ज़ीरो, तो एल एच एस आ गया मेरा ज़ीरो। अब मैं आर एच एस लूँगा यहाँ पर, तो two sine A two sine zero two zero equal to zero, तो इसलिए मेरा L H S equal to R H S four A equal to zero. तो इस वैल्यू के लिए मेरा क्या हो गया है, प्रूफ हो गया फोर ए इक्वल टू जीरो। तो ऑप्शन क्या हो गया मेरा इसका ए। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है हमारा। टू टेन थर्टी, ये लिख लेते हैं क्वेश्चन को, two tan thirty degree one minus के टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री। अब बच्चों बताओ टू टेन थर्टी की वैल्यू क्या थी मेरी, one by root three. Tan thirty की वैल्यू लिख दिया मैंने टेन थर्टी की जगह वन बाई रूट थ्री का क्या है स्क्वायर, और यहाँ पर मैं ऐसे करूँगा तो क्या आ जाएगा मेरे, यहीं कर लेते हैं two divided by root three one minus one by three. तो इस तरह मेरा आ गया टू बाई रूट थ्री और ये आ गया three minus one by three. तो इसको और आगे सोल्व किया तो आ गया two divided by root three और टू बटे थ्री। तो इसको लिख दूंगा मैं टू थ्री और टू रूट थ्री, दो से दो क्रॉस हो गया और ये आ गया मेरा रूट थ्री। और रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है ये मुझे पता लगाना है। रूट थ्री होती है मेरी टेन सिक्सटी की वैल्यू, क्योंकि मैंने टेबल में देखा था और हम चेक करने के लिए देख भी लेते हैं, क्योंकि मुझे भी डाउट है कि मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं। तो टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी इसका मतलब हम सही थे और हम सही बोल रहे थे, मेरी भी याद है और शायद आपको भी ये वैल्यूज याद हो चुकी हैं। तो कितनी आसान है ट्रिग्नोमेट्री, कुछ नहीं करना, आपको कुछ फार्मूलेज को समझना है, उनकी वैल्यू रखनी है और सिर्फ देखते रहना है किस तरह ये सॉल्व हो रहा है। अब देखो, देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें एक स्टेटमेंट दिया, if tan A plus B equal to root three and tan A minus B equal to root three, तो फाइंड आउट करना है मुझे ए और बी। बच्चों देखो लिखते हैं हम tan A plus B root three. अब आपको बताना है ये किसकी वैल्यू है, रूट थ्री अभी हमने पढ़ा रूट थ्री किसकी वैल्यू थी, सिक्सटी डिग्री की। तो मैं ट्रिग्नोमेट्री में रूट थ्री की जगह क्या लिख सकता हूँ, टेन सिक्सटी डिग्री, क्योंकि टेन सिक्सटी डिग्री और रूट थ्री क्या है, इक्वल है। अब मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, इसको कट कर दिया, क्योंकि ये तो ए प्लस बी क्या होगा मेरा सिक्सटी डिग्री। ये आ गई मेरी इक्वेशन वन। इस तरह ही मैं लेता हूँ दूसरे को, टेन ए माइनस के बी equal to one by root three, तो टेन ए माइनस के बी। तो बच्चों वन बाई रूट थ्री किसकी वैल्यू है उस टेबल में, याद करो टेबल को, मैं दिखा दूंगा आपको टेबल नहीं तो। टेन थर्टी, तो टेन से टेन कट गया, तो आ गया मेरा ए माइनस के बी इक्वल टू थर्टी, ये आ गई मेरी सेकेंड। अब इक्वेशन वन टू को मैं सोल्व करूं तो अगर एक बार मैं ऐड कर देता हूं तो add equation one and equation two, तो मेरा आ जाएगा two A equal to sixty plus thirty, तो क्या आ गया बच्चों two A equal to ninety, तो ए जो है मेरा एंगल वो हो गया मेरा फोर्टी फाइव। अब मुझे बी निकालना है, तो ए की वैल्यू रख देता हूँ कहाँ पर बच्चों मैं, put the value of A in equation one, तो forty five plus B equal to sixty, तो बी इक्वल टू होगी सिक्सटी माइनस के फोर्टी फाइव, तो बी इक्वल टू होगी मेरी वन फिफ्टी। तो यहाँ पर क्या है ए ग्रेटर देन बी, तो क्या होगा ए ग्रेटर देन बी, ये कह सकता हूँ फोर्टी फाइव ग्रेटर देन फिफ्टीन, तो ये आ गया मेरा ए और बी की वैल्यू। अब चलते हैं हम इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स। तो सबसे पहले मैं साइन ए प्लस बी इसको ले लेता हूँ, क्या फर्स्ट को। देखो बच्चों sine A plus B equal to sine A plus sine B, सही है या गलत मैं चेक करता हूँ। मैंने वैल्यू ले ली ए इक्वल टू क्या मान लिया बच्चों मैंने सिक्सटी, और बी इक्वल टू क्या ले लिया मैंने थर्टी डिग्री, और इसमें पुट करा एल एच एस में और आर एच एस में, तो ये इसका क्या है एल एच एस और ये आर एच एस। तो मैंने इसका एल एच एस लिया साइन ए प्लस के बी, अब ए की जगह सिक्सटी रखा और बी की जगह रखा मैंने थर्टी, तो ये हो गया मेरा साइन नाइन्टी। साइन नाइन्टी किसके बराबर है वन के। इस तरह ही मैंने लिया अब R H S, R H S क्या मेरा sine A plus sine B, तो और साइन ए क्या है मेरा बच्चों साइन ए है सिक्सटी प्लस साइन बी क्या है थर्टी, तो साइन ए क्या होगा रूट थ्री बाई टू और ये हो गया मेरा वन बाई टू। इस तरह आ गया root three plus one by two. अब ये वन और root three plus one by two equal नहीं है, जब इक्वल नहीं है तो क्या होगा मेरा ये ये जस्टिफाई हो गया। L H S equal to not R H S, इसलिए ये क्या है, फॉल्स। क्या है, फॉल्स है ये, और जस्टिफिकेशन है इसका यहाँ पर। आप ए और बी की वैल्यू अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं जो आपको सही लगे। The value of sine theta, the value of sine theta increase as theta increase. अभी आपने टेबल में देखा है, मैं लिखता हूँ जैसे कि साइन लिखता हूँ यहाँ पर और यहाँ zero, thirty, forty five, sixty और नाइन्टी। जीरो की वैल्यू जीरो थी, इसकी वैल्यू क्या थी बच्चों, one by two, one by root two, root three by two और वन। जीरो से नाइन्टी तक जीरो की वैल्यू क्या होती चली जा रही है, इंक्रीज होती चली जा रही है। जीरो इसका पॉइंट फाइव होगा, इसका रूट टू से करूँगा और बढ़ेगा, इसका और बढ़ेगा, इसका वन हो जाएगा। तो जीरो से वन तक ये इंक्रीज होती गई है। तो the value of sine theta increase as theta increase, the value of cos theta increase as theta increase. अब देखता हूँ कॉस थीटा की, तो कॉस की देखता हूँ तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन, और इसके बाद नब्बे तक हो जाती है जीरो। इस तरह इसकी क्या होती है, इंक्रीज नहीं होती, इसकी क्या होती है, डिक्रीज होती है। क्या होती है, वैल्यू ऑफ थीटा की वैल्यू जैसे जैसे हम इंक्रीज करेंगे, कॉस थीटा की वैल्यू इंक्रीज करेंगे तो थीटा की वैल्यू डिक्रीज होती रहनी चाहिए। ये क्या है, फॉल्स। इस स्टेटमेंट से हम बता सकते हैं। Sine theta equal to cos theta for all value of theta. अब मैं देखता हूँ कि sine theta equal to cos theta, मैं देखता हूँ जीरो लिख कर देखता हूँ तो साइन जीरो कॉस जीरो, तो साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है जीरो, कॉस जीरो की होती है वन, तो नहीं, तो ये तो नहीं किसी वैल्यू, ये होती है सिर्फ किसके लिए वैल्यू जीरो होती है, expected forty five degree. Forty five degree के लिए दोनों की वैल्यू क्या होती है वन बाई रूट टू, इसकी भी और इसकी भी one by root two. Expected false, expected forty five degree. अब cot A is not defined for A equal to zero, cot A, अब cot A equal to zero. अब कॉट ए का मैंने देखा था आपको क्या था बच्चों, यहाँ भी देख सकता हूँ sine zero divided by cos zero, तो क्या होता ये होता टेन का, और कॉट का क्या होता cos zero divided by sine zero, cos zero one by zero, तो क्या हो जाएगा नॉट डिफाइंड। तो cot is not defined for A equal to zero, yes ये क्या है ट्रू, ये क्या है ट्रू स्टेटमेंट का जस्टिफिकेशन है मेरा यहाँ पर। इस तरह एक क्वेश्चन नंबर फोर के फिफ्थ पार्ट के साथ साथ Exercise 8.2 का भी एंड हो जाता है। 8.2 भी कंप्लीट हो जाती है। हम इसी तरह Exercise 8.3 का कंप्लीट सॉल्यूशन लेकर आएंगे। उससे पहले आपको उसको इंट्रोड्यूस कराएंगे और उसको भी आपको जिस तरह से ये एक्सरसाइज इजीली आप इसको सॉल्व कर सके हैं, इस तरह ही हम Exercise 8.3 को भी सॉल्व करने वाले हैं। और फिर उसके बाद प्रीवियस 10 इयर्स में बोर्ड एग्जाम में जो भी ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका भी आपको एक वीडियो के माध्यम से हम समझाने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद, thank you.